So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में टाटा के कुछ आईएमपी शेयर्स को हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, साथ ही प्राइस एक्शन भी आपको काफ़ी इजी तरीके से सीखने को मिल जाएगा। तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो यहाँ पर हम वीडियो की शुरुआत करेंगे TATA POWER के साथ। TATA POWER में अगर देखें तो काफ़ी बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ आई है और वही अगर देखें तो यहाँ पर गवर्नमेंट के एक फैसले के बाद स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेज़ी हमें मॉर्निंग में देखने को मिली। वही अगर देखें मार्केट की गिरावट के कारण स्टॉक गिरा है, बट यहाँ पर नो डाउट स्टॉक में एक बड़ी बढ़त हमें देखने को मिलने वाली है। स्टॉक में एक बड़े जंप हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकते हैं। तो इस चीज़ को लेकर आप यहाँ पर पॉजिटिव रह सकते हो। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो गवर्नमेंट ने क्या फैसला लिया है उसकी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो PM Modi announces solar rooftop scheme for one crore household. तो यहाँ पर अगर देखें पीएम मोदी ने यहाँ पर अनाउंस किया है रूफटॉप स्कीम को। रूफटॉप स्कीम में क्या होगा कि यहाँ पर जो हाउसेस हो गए, जो घर हो गए, उनके ऊपर यहाँ पर सोलार रूफटॉप सोलार यहाँ पर फिक्स किया गया, किया जाएगा, यहाँ पर स्टैब्लिश किया जाएगा। तो यहाँ पर अगर देखें तो इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट जो रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड शेयर्स है, जैसे TATA POWER हो गया और कई सारे ऐसे शेयर्स हैं जिनमें यहाँ पर इसका काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ने वाला है। और वही अगर देखें तो कहीं ना कहीं ये बातें चल रही है कि गवर्नमेंट की ओर से यहाँ पर ये जो प्रोजेक्ट है वो काफ़ी बड़ा होने वाला है। यहाँ पर अगर देखें तो पूरे देश में ये प्रोजेक्ट को यहाँ पर काम किया जाएगा, इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया जाएगा। तो यहाँ पर TATA POWER एक बड़ा रोल यहाँ पर, अ, प्ले करे, कर सकता है इस योजना में, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें जो गवर्नमेंट की रिन्यूएबल एनर्जी, अ, स्कीम से रिलेटेड जो शेयर्स हैं, जो कंपनीज हैं, वो ज़्यादातर अपने प्रोजेक्ट शेयर करती है TATA POWER के साथ। एनएचपीसी ले लो, एनएचपीसी की ओर से कई सारे श-, अ, जो प्रोजेक्ट्स हैं वो TATA POWER के साथ शेयर किए गए हैं। तो हो सकता है कि यहाँ पर ये प्रोजेक्ट भी इसके साथ शेयर किया जाए। इसी वजह से स्टॉक में एक अच्छी बढ़त हमें कल देखने को मिली थी और आने वाले टाइम में ये जो स्टॉक है इसमें और बड़ी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। स्टॉक में और बड़े जंप हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकते हैं। तो इस चीज़ को लेकर तो आप पॉजिटिव रह सकते हो। तो गवर्नमेंट के इस फैसले के कारण अगर आप देखोगे स्टॉक मॉर्निंग में ही काफ़ी अच्छे हाई लगाता हुआ हमें नजर आया। इसने एक नया हाई क्रिएट किया 365.75 रुपीज़ के अराउंड तक का। ये नया हाई स्टॉक ने क्रिया, अ, क्रिएट किया है और नया 52 वीक्स का हाई भी यही बन गया। नया 52 वीक्स का हाई बना है पॉइंट सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक का। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको काफ़ी हद तक पॉजिटिव नज़र आने वाली है। और अभी करंट मार्केट में अगर आप देखोगे तो स्टॉक मॉर्निंग से लेकर अगर मैं बात कर लूँ यहाँ पे दो बज के चालीस मिनट तक की, तो स्टॉक यहाँ पर अगर आप देखो तो अठारह रुपये पैंतीस पैसे के अराउंड गिर चुका। इतना बड़ा फॉल हमें स्टॉक में देखने को मिला। बट वही अगर आप देखोगे स्टॉक ने सडन एक रिकवरी अभी बतानी स्टार्ट कर दी है। ये स्टॉक अगर देखें तो दो चालीस से लेके मार्केट यहाँ पर अगर देखें ऑलमोस्ट क्लोज होने ही वाला है। तीन पच्चीस के अराउंड अराउंड यहाँ पर स्टॉक अगर आप देखोगे पाँच रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड तक की एक ग्रोथ यहाँ पर बता चुका है। और स्टील अभी भी ये स्टॉक आगे बढ़ रहा है और आगे भी अच्छे रिटर्न क्रिएट कर सकता है। पिछले पाँच दिन में स्टॉक अगर देखें काफ़ी गिरा भी और स्टॉक में एक रिकवरी भी आई। एक महीने में तो ग्रोथ ही नज़र आती है, एक रुपये इक्कीस रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक में ग्रोथ है। तो ये कुछ चीज़ें भी हमें देखने को मिलती है। और जो सूर्योदय योजना है इसका इम्पैक्ट सीधा स्टॉक के ऊपर पड़ा है गाइस। और शेयर अगर देखें आने वाले टाइम में और भी अच्छे रिटर्न हमें दे सकता है। वॉल्यूम की अगर बात कर लूँ तो वॉल्यूम स्टॉक में काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिल जाता है। थ्री करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें स्टॉक में देखने को मिल रहा है। एस्टरडे की भी अगर मैं बात कर लूँ तो 63 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू है। वॉल्यूम की अगर मैं बात कर लूँ तो स्टॉक में हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पर ट्रेड्स लिए जा रहा है। हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक को यहाँ पर खरीदा जा रहा है। और शेयर में अगर देखोगे ऑलरेडी कई बड़ी यहाँ पर डील साइन हुई है। Tata power already renewable energy में इन्वेस्ट करने वाला है, लगभग सेवेंटी थाउजेंड करोड़ गुजरात में इन्वेस्ट करने वाले हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की अगर मैं बात कर लूँ तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में आप देखोगे तो हंड्रेड परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छे नंबर्स यहाँ पर हमें नज़र आते हैं। और आने वाले टाइम में स्टॉक अगर देखें तो यहाँ पर यानी कल के दिन की मैं बात कर रहा हूँ तो कल के दिन तो एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि स्टॉक में एक बड़ा जंप हमें देखने को यहाँ पर मिल सकता है। ठीक है, अब बारी आती है टाटा स्टील लिमिटेड की। तो टाटा स्टील लिमिटेड, हम टाटा पावर के जो लेवल्स है उन्हें डिस्कस करेंगे। अभी बात करते हैं टाटा स्टील की। तो टाटा स्टील की अगर मैं बात कर लूँ तो टाटा स्टील में भी अगर आप देखोगे तो शेयर में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ पर स्टॉक अगर देखोगे स्टील यहाँ पर फॉल बता रहा है, बट यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स कल अनाउंस होने वाले हैं। इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स कल अनाउंस हो गए तो आप कल के लिए तो इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। और वही अगर आप देखोगे तो शेयर अभी करंट ही अगर आप करंट की अगर मैं बात कर लूँ तो स्टॉक काफ़ी हद तक फॉल यहाँ पर बता चुका है। शेयर में अगर आप देखोगे तो काफ़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को यहाँ पर मिल गई है। बट वही अगर देखोगे तो स्टॉक यहाँ पर आने वाले टाइम में आपको अच्छे रिटर्न दे सकता है। और इसके रिजल्ट्स कैसे रहेंगे उसके ऊपर तो हम बाद में बात करेंगे, बट स्टील स्टॉक अगर आप देखोगे अभी भी one thirty point ten rupees के अराउंड यहाँ पर हमें गिरता हुआ नज़र आ रहा है। स्टॉक में यहाँ पर गिरावट हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है। बट वही अगर आप देखोगे जो टाटा टाटा स्टील है यहाँ पर इसमें एक बड़ी न्यूज़ ये आ रही है कि जो यूरोपियन हर्डल है उसकी वजह से यहाँ पर जो इसका प्रॉफिट है वो सफ़र कर सकता है। कहीं ना कहीं प्रॉफिट में कहीं ना कहीं यहाँ पर कुछ चीज़ें हमें ऊपर नीचे होती हुई नज़र आ सकती है। बट वही अगर आप देखोगे तो स्टॉक में आप आने वाले टाइम में तो पॉजिटिव रह ही सकते हो, क्योंकि स्टॉक में काफ़ी अच्छे रिटर्न के आप उम्मीद लगा सकते हो। स्टॉक में अगर देखें तो कल एक बड़ा दिन है इसके लिए, बड़े रिजल्ट्स इसके अनाउंस हो सकते हैं। Tata steel quarter three provisional sales volume in India rises 1.2 percent. Quarter on quarter के बेसिस पे जो इसकी सेल बढ़ी है वो सेल्स काफ़ी अच्छी नज़र आती है, 1.2 परसेंट यहाँ पर बढ़ी है, four point eight double eight million ton तक यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। और वही अगर देखें driven by strong domestic demand steel production at 5.32 million, up side की ओर गया है six percent year on year basis पे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। यहाँ पर अगर देखें तो ये जो यूरोपियन हर्डल है उसकी वजह से कहीं ना कहीं गिरावट देखने को मिल रही है, बट कल का दिन इसके लिए काफ़ी बड़ा दिन रहने वाला है। कल के दिन अगर देखें तो या तो एक बड़ा मोमेंटम स्टॉक में हमें देखने को मिल सकता है, या फिर शेयर अगर देखोगे तो एक गिरावट भी यहाँ से बता सकता है। तो इस चीज़ को लेकर यहाँ पर आप पॉजिटिव रह सकते हो। और वही अगर आप देखोगे जो टाटा स्टील है, टाटा स्टील जो है यहाँ पर एक बेहतरीन शेयर है और काफ़ी डिमांड रही है स्टॉक की। और वही अगर देखें हाल ही में एक मर्जर की बात भी यहाँ पर चल रही है, एक मर्जर को लेकर भी यहाँ पर काफ़ी बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है। और जो तीन प्लेट्स यहाँ पर है, तीन प्लेट है, उसके जो शेयर्स हैं यहाँ पर, उसमें अगर आपने 10 शेयर खरीदे होंगे तो उसके बदले आपको बिल्कुल स्टॉक में तैंतीस शेयर मिलने वाले थे। ये चीज़ भी हमें देखने को मिली। तो यहाँ पर इन पॉइंट्स के ऊपर भी आपको कहीं ना कहीं फोकस रखना चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर अगर हम बात कर लें टाटा पावर, टाटा स्टील में, तो चार करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें स्टॉक में देखने को यहाँ पर मिलता है। और कॉम्बिनेंट डिलीवरी की भी अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन 71 लाख थी और आज के दिन तो दो करोड़ के अराउंड तक हो सकती है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर देखें हंड्रेड परसेंट बाइंग के है और इसके लिए कल एक बड़ा दिन है। कल इसके रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं। बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स अनाउंस हो गए चौबीस जनवरी 2024। यहाँ पर कल इसके लिए एक बड़ा दिन है, तो कल के लिए भी आप इसमें रेडी रह सकते हो। इसके लेवल्स क्या कहते हैं तो लेवल्स को भी हम डिस्कस कर लें। तो टाटा, पहले हम बात कर लेते हैं टाटा स्टील की। तो टाटा स्टील में भी हमने कल कुछ पॉइंट्स डिस्कस किए थे। यहाँ पर हमने एक लेवल आपके साथ शेयर किया था, उस लेवल में मैंने कहा था कि अगर ब्रेकडाउन आता है तो स्टॉक में गिरावट जो है कंटिन्यू हो गया। एग्जैक्टली वही चीज़ हमें देखने को मिली। स्टॉक ने इस पर्टिकुलर रेंज का ब्रेकडाउन यहाँ पर दे दिया। यहाँ पर आप देखोगे इस लेवल पे सपोर्ट ही ले रहा था, तो इसी लेवल को ब्रेक किया और सस्टेन करके सीधा एक बड़ा फॉल हमें यहाँ पर बता दिया है। बट डरने वाली बात नहीं है, इस पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पहले भी इन पर्टिकुलर लेवल से ये सपोर्ट ले चुका है, तो यहाँ से हम उम्मीद कर सकते हैं कि एक बड़ा जंप हमें आने वाले टाइम में स्टॉक में देखने को मिल सकता है। तो इस चीज़ को लेकर आप पॉजिटिव यहाँ पर रह सकते हो। बारी आती है टाटा पावर की, तो टाटा पावर में अगर हम देखें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर तो स्टॉक में आज हमें गिरावट देखने को मिली, बट डाउन साइड की ओर का जो इंपॉर्टेंट लेवल था उस पर्टिकुलर लेवल पे ये सपोर्ट लेता हुआ हमें दिखाई दिया है। वन फोर्टी टू रुपीज़ के अराउंड तक ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। और कल अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो स्टॉक में कल ब्रेकआउट के साथ साथ ही यहाँ पर अगर देखें 360 तक ये स्टॉक जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि आज एक बड़ा गैप अप स्टॉक में देखने को मिला और यहाँ पर से स्टॉक में अगर देखें तो एक बड़ा जंप हमें देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर इस पॉइंट के ऊपर भी आप फोकस रख सकते हो। अब बारी आती है एक DIVIDEND शेयर की, तो DIVIDEND शेयर जो है हमारा C E S C limited एक सौ इकतीस रुपये का ये शेयर है और कंपनी की ओर से एक बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर किया गया है। अनाउंसमेंट की अगर मैं बात कर लूँ तो कंपनी देने जा रही है DIVIDEND. DIVIDEND कितना देगी कंपनी? चार रुपये पचास पैसे का, चार सौ पचास परसेंट का DIVIDEND कंपनी की ओर से अनाउंस किया गया है। एक फरवरी 2024 इसके इंटरिम DIVIDEND की एक्स DIVIDEND डेट है। अब बारी आती है एक ऐसे स्टॉक की जो बोनस दे रहा है। आ, कनानी इंडस्ट्रीज लिमिटेड नौ रुपये पंद्रह पैसे का स्टॉक है और वन एच टू वन का बोनस कंपनी की ओर से अनाउंस किया गया है। तो इसमें भी आप एक बार ट्राई कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इनका एनालिसिस कर लेना। Thank you.